जय हिंद साथियों, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Online Pathshala में। दोस्तों, आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आया हूं मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। इससे पहले भी हम मैथ्स के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर चुके हैं, तो आपकी मांग पर, आपके कहने पर हम मैथमेटिक्स की एक छोटी सी सीरीज़ आपके लिए ला रहे हैं, जिसमें हम थोड़ा-थोड़ा क्वेश्चंस करके आपके लिए यहाँ पर एग्जाम में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और वीडियो का लाभ उठाइए और जो इसमें जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है thirty percent of one forty is equals to X percent of eight forty, then X is. यहाँ पर 140 का 30% आपको यहाँ पर दिया हुआ है, किसके बराबर है, 140 के x प्रतिशत के। तो x का मान आपको निकालना है। तो देखिए साधारण सा है, जहाँ पर का है वहाँ पर आप गुणा लिख दीजिए और जहाँ पे प्रतिशत है उसके डिवाइड में आप क्या लिख दीजिए, 100 लिख दीजिए। बाकी सिंपल है, 840 हो गया, का की जगह पे आप गुणा कर देंगे और x के बाद प्रतिशत है तो प्रतिशत की आप 1000 कर दीजिए। बाकी दोस्तों अब जो है ज़ीरो जो है उनको काट दीजिए, तो ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गए। अब जो है आपके पास यहाँ पे बचता है चौदह तीन बयालीस बराबर ज़ीरो से आपने ज़ीरो को काट दिया, तो अब जो है आपका यहाँ पर बचता है 84 into x divide by ten. तो 10 जो है यहाँ पे वज्र गुणा होता है और इसके साथ यहाँ पर ज़ीरो हो जाता है, तो आपके पास बचता है x बराबर 420 बटे चौरासी। अब जो है इसको आप दो से आराम से काट सकते हैं। दो से काटिए तो चार दूने आठ और चार, यहाँ पे दो दूने चार हो गया, दो दूने चार और दो कम दो और ज़ीरो। इस तरीके से आप इसको काट सकते हैं। फिर से दो से दो, दो दूने चार, दो कम दो और यहाँ पर ये हो जाता है दो कम दो और ये। तो इस तरीके से आप जब इसको पूरा का पूरा सिंप्लीफाई करते हैं तो जो है इसका जो है ये पाँच से कट जाता है, ठीक है। तो जो आपका आंसर है वो आ जाएगा फाइव। तो x का वैल्यू आ गया आपका ए फाइव। तो ऑप्शन जो ए है वह बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is equivalent of six by twenty. तो आपको यहाँ पर दिया हुआ है कुछ वैल्यूज, आपको बताने हैं कि इनमें से छः बटे बीस के बराबर कौन सा होगा। तो आपको इनको चेक करना है। तो छः प्रतिशत का मतलब मैंने आपको बताया था छः बटे सौ होता है, बीस प्रतिशत का मैंने आपको मतलब बताया था बीस बटे सौ होता है। तो वैसे ही आपको यहाँ पर सब दिए हुए हैं, आपको चेक करना है। तो मैं चेक करता हूँ, तीस बटे सौ लिख देता हूँ। अब जो है तीस बटे सौ मेरे पास आया, मैं अगर इनसे दो का गुणा करता हूँ तो देखिए क्या होता है। ऊपर नीचे दो का गुणा करूँगा तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा।
ज़ीरो से मैंने ज़ीरो को कैंसिल कर दिया, देखिए तीन दूने हो गया छः और दस दूने हो गया बीस, तो जो तीस प्रतिशत है वह छः बटे बीस के बराबर है। इसका मतलब क्या है कि मेरा ऑप्शन जो डी है वह सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the square root of 4096 is. तो स्क्वायर रूट के लिए जो वर्गमूल के लिए विभिन्न मेथड्स होते हैं, मेथड जो हैं आपके पास हैं, आप जानते हैं। एक होता है आपका जो है अभाज्य गुणनखंड विधि भी होती है जिसमें आप इसके प्राइम फैक्टरेशन कर सकते हैं, और एक और मेथड होता है जिसमें कि आप इसको सिंपली कर सकते हैं आसानी से। तो देखिए मैं इसी मेथड से आपको बता रहा हूँ। तो इसमें क्या करते हैं, आपको दो दो के इसमें पेयर बनाने होते हैं। आपने बना दिया, अब जो है इसको मल्टीप्लाई करना है ऐसे नंबर से जिसका कि स्क्वायर इससे कम हो। तो मैं कर देता हूँ, छः छक्के हो गया छत्तीस, तो छत्तीस जो है इससे कम होता है, तो चालीस में से छत्तीस गया, आपके पास बचता है चार, जो बचा है उसको नीचे उतार दें, छः और छः जोड़ करके यहाँ पे बारह लिख दें। अब इस बारह के पीछे और यहाँ पर आपको एक सेम ऐसी संख्या रखनी है जिनको कि इसके साथ गुणा करने पर आपके पास चार सौ छियानबे या इससे कम आए। तो अगर मैं यहाँ पे चार रखता हूँ, चार चौके क्योंकि सोलह होता है और यहाँ पे छः है तो छः आ गया, पावर वन आ गया, चार दूने आठ और एक नौ हो गया और चार कम चार हो गया, तो आपका नौ छः इससे ज़ीरो बच गया। तो यहाँ पर जो है सीधे सीधे बहुत ही जल्दी जो है इसका स्क्वायर रूट आ गया है और स्क्वायर स्क्वायर रूट आया है सिक्सटी फोर। तो ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। अगर आपको ये मेथड समझ में नहीं आया है तो आप आराम से अभाज्य गुणनखंड विधि के द्वारा भी इस प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, जिसमें आप दो से पहले डिवाइड करेंगे तो ये पूरी जो संख्या है ये दो से ही डिवाइड होने वाली है और अंत में आपको चौंसठ जो है आपका आंसर मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको अगर इन मेथड्स में प्रॉब्लम है, अगर आप चाहते हैं कि मैं इन पर आपके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊं और आपको बताऊं कि किस प्रकार से वर्ग और वर्गमूल को निकाला जाता है, घन और घनमूल को निकाला जाता है, तो मैं आपके लिए ज़रूर वीडियोस लाऊंगा। पर आपको मुझे प्रोत्साहित करना होगा और कमेंट बॉक्स में बताना होगा कि आपको इस प्रकार की वीडियोस चाहिए। अगला प्रश्न है एलसीएम ऑफ, यहाँ पर आपको पहले ही अभाज्य गुणन करके दिए हुए हैं, बहुत ही आसान अब हो गया है। तो आपको इसमें एलसीएम बताना है। तो एलसीएम के लिए मेथड क्या होता था, सबसे पहले जो भी दो संख्याएं हैं उनके जो अभाज्य गुणनखंड आपके पास ये है, गुणनखंड ये हैं, इनमें से जो संख्या कॉमन है उसको लिख दीजिए। तो यहाँ पे क्योंकि थ्री कॉमन है आपने लिख दिया थ्री। इसके बाद जो भी संख्याएं बचती हैं सबको लिख दिया। अब देखिए यहाँ पे फाइव भी कॉमन है, फाइव को भी लिख दीजिए इंटू फाइव। बाकी जो भी बचता है उसको सीधे सीधे इसके पीछे लिख दीजिए टू इंटू सेवन। तो ऐसा आपके ऑप्शन में कौन सा है, आपके ऑप्शन में two three five seven, two three five seven, यानी कि ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही हो जाता है।
एलसीएम में यही किया जाता है, जो कॉमन होता है उसको एक बार उतार देते हैं, बाकी बचे हुए जो अंक होते हैं उनको उसके साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, आपका एलसीएम आ जाता है। और एचसीएफ के लिए क्या करते हैं, एचसीएफ के लिए हम देखते हैं कि उनमें से कौन जो है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है उसको हम लिख देते हैं, यानी कि जो सब में कॉमन आता है वहाँ पर जो है उसका एचसीएफ आ जाता है। जैसे यहाँ पर जो है फाइव इंटू थ्री जो है इसका एचसीएफ है, यानी कि पाँच दिया पंद्रह जो है इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। लेकिन हमको एलसीएम पूछा हुआ है तो जो आंसर है वह सी जो है बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न पर आते हैं। एक cricket player score 85 runs in his seventeenth inning. With this his overall average increased by 3. What is his average after 17th innings? एक खिलाड़ी अपनी जो है सत्रहवीं इनिंग में पिचासी रन मारकर उसके जो औसत है उसको तीन से बढ़ा देता है। सत्रहवीं इनिंग के बाद उसका कुल औसत कितना होगा? थोड़ा सा घुमावदार प्रश्न है, आप आराम से इसको देखिएगा कैसे इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो हमको मानना होता है x, हमेशा x किसको मानते हैं, जो भी चीज़ हमको पूछी होती है हम उसको x मानते हैं। तो हमको पूछा गया है सत्रहवीं इनिंग के बाद उसका कुल औसत कितना होगा, तो हम मान लेते हैं let the average of seventeenth after seventeenth inning, सत्रहवीं उसके बाद उसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा x। अब हमको पता है कि भाई सोलहवीं इनिंग के बाद जो है उसका औसत क्या हो गया, तीन से बढ़ गया था, यानी कि x माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। यानी कि उस समय क्या था उसका, आ, तीन कम था, अब बढ़ गया है, यानी कि सोलहवीं इनिंग में उसका तीन कम था, अब बढ़ गया है, तो इसीलिए वो x हो गया, ठीक है। इसलिए अब जो है इसमें अगर उसने क्या मारे हैं, पिचासी रन मारे हैं, तो ये तो उसकी बात कब की थी, सोलहवीं इनिंग की बात हो रही थी। अब जो है उसने क्या कर दिए हैं, इसमें 85 रन और मार दिए हैं, तो उसका औसत कितना होगा। तो इसका जो औसत है आप जब इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर जो है इसके साथ जो है 17 को जब मल्टीप्लाई किया जाता है तो इसको हम पूरा का पूरा जब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो है x का जो वैल्यू है वो आ जाएगा 37, यानी कि जो उसका सत्रहवीं इनिंग के बाद जो औसत है वह है सैंतीस। तो ऑप्शन जो ए है वह सही हो जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्न जो हैं आपको बार-बार प्रैक्टिस करने हैं, इसी तभी आप इनको कंप्लीट कर पाएंगे। थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है आप पूछ सकते हैं, आप हमको बता सकते हैं कि इस प्रकार के और प्रश्न आपको चाहिए। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, इस वजह से जो है हम डिमोटिवेट हो जाते हैं और हमें लगता है कि आपको शायद इन वीडियोस की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए हम आगे इसको कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों वीडियोस को शेयर करते रहें, लाइक करते रहें और हमको कमेंट में बताते रहें कि आपको इस प्रकार की वीडियोस जो हैं काम की लग रही हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।